Hello guys, welcome to Technical Minds. कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज मैं फिर से देखने वाला HR interview question का नेक्स्ट पार्ट है, ठीक है। और अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर subscribe करो गाइस, ताकि डेली वीडियो आपको मिलते रहे। मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे HR interview questions बनाए हैं, आप साइड में देख सकते हैं, ठीक है। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन है, बहुत ही इफेक्टिव, जो कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इनके मैंने हर किसी क्वेश्चन के पाँच फॉर्मेट बताई हैं, तो आप वीडियोज़ को सभी को देखना और जोन सी वीडियो आपको बेस्ट लगे वो आप पिकअप कर सकते हो और अपनी कॉपी पे लिख सकते हो और उनको याद करके अपना इंटरव्यू दे सकते हो, ठीक है। तो आज का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह है और इसमें हम देखने वाले हैं what motivate what motivates you to do good job, ठीक है। मतलब कि अगर कोई एचआर आपसे ये क्वेश्चन करते हैं कि आपको अपनी जॉब के लिए क्या चीज़ मोटिवेट करते हैं कि आप एक अच्छी जॉब करो, ठीक है। इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछते हैं तो आप क्या जवाब दोगे। अब देखो, आप आंसर देने के तो काफ़ी सारे तरीके होते हैं, आप सिंपल भी आंसर दे सकते हो और एक इजी आंसर भी दे सकते हो, बट एक इफेक्टिव आंसर कैसे देना होता है कि ताकि अगले बंदे को लगे कि हाँ, मतलब जवाब तो आपने नॉर्मल से दिया है बट उसमें कुछ जान है, ठीक है। तो वो कैसे देते हैं तो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो पहली फॉर्मेट हमारी जो गाइस निकल कर आती है वो आती है, I always wants to see my parents happiness and my parents taken good care of me and it's my turn to take good care of them, that's the single reason motivate me to do a good job, ठीक है। यहाँ पे सिंपल हमने वही चीज़ बताने की कोशिश की है कि जो मतलब मैं जो मोटिवेट होता हूँ वो अपने पेरेंट्स को देख के होता हूँ। मैं उनको जब देखता हूँ तो मुझे लगता है कि वो काफ़ी केयर करते हैं हमारी और सब लोगों की, मतलब काफ़ी अच्छे तरीके से अपना काम करते हैं, तो मुझे लगता है मैं उन्हीं से मोटिवेट होता हूँ, ठीक है। और जो सेकंड फॉर्मेट का हमारे यहाँ पे निकल कर आती है वो भी हमने अपने पेरेंट्स से रिलेटेड अपने मोटिवेशन को यहाँ पे दिखाया है। तो वो है कि my parents are the best motivator for me because my father is a labour, he is working in the textile but the salary is not high for them. In this situation my parents are allowed to educate me to educate me so my parents are motivated me to get the good job, ठीक है। और वैसे मेरे को लगता है हर किसी का मोटिवेशन उनके परिवार में ही होते हैं, ठीक है। मतलब कि वो अपनी फैमिली को देख के ही मोटिवेट होते हैं कि अभी फैमिली में जो चीज़ नहीं है तो वो सोचते हैं कि मतलब ये चीज़ हम खरीदें, हम लोगों के लिए परचेज चीज़ें करें। तो मतलब वो है कि हम लोग अपनी फैमिली से ही रिलेटेड रिलेटेड चीज़ों से मोटिवेट होते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे बताने की कोशिश की है अपने फॉर्मेट्स में। थर्ड फॉर्मेट जो निकल कर आती है, self confidence create a good motivation to do any kind of work and my my and my parents blessing motivates me to work in easiest way and also helpful in creating a good environment inside the outside the organization, inside and outside the organization, ठीक है। ये फॉर्मेट थोड़ी मतलब कह सकते हो हार्ड है, बट अगर आप एक बार इसको समझने की कोशिश करोगे तो आपको बहुत ईजी में समझ में आने वाली है, ठीक है। और इस फोर्थ फॉर्मेट हमारी यहाँ पर निकल आती है, behind every successful person there is some failure associated with them, failure is the key of success, ठीक है। ये एक काफ़ी फेमस कोट्स है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे यूज करो तो काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी इफेक्टिव भी लगता है। If you fails to achieve your goals and definitely it will motivate you to achieve your goals until success in achieving it, ठीक है। बस यहाँ पे देखो जो लास्ट में दो लाइनें लिखी हैं वहाँ पे ये बताया अगर आप फेल होते हो अपने गोल्स को अचीव करने के लिए तो डेफिनेटली वो आपको मोटिवेट करेगा कि आप तब तक मोटिवेट मतलब कि जब तक आपने गोल्स को कंप्लीट नहीं कर लेते हो आप तब तक हार नहीं मानने वाले हो, ठीक है। और फिफ्थ फॉर्मेट हमारे यहाँ पर निकल आती है simple failure means success. Simple है, फेलियर मीन्स सक्सेस। अगर आप फेलियर हो और लगातार मेहनत करते जाओ तो आप सक्सेस हो ही जाओगे। फेलियर होकर छोड़ दो तो फिर मेहनत तो मतलब बेकार ही सब कुछ। If I fail it means I was in the wrong track, then I find another way to success and keep doing the same until I reach the goal. ये मेरे को बहुत ज़्यादा बेस्ट लगती है वाली फॉर्मेट, और सबसे बेस्ट मेरे को फिफ्थ फॉर्मेट ही लगती है इस वाले क्वेश्चन की। सिंपल फेलियर मीन्स सक्सेस, मतलब अगर आप फेलियर तो मीन्स सक्सेस। इफ, इफ कब, if I fail it means I was in the wrong track and then I find another way to success and keep doing the same until I reach the goal, ठीक है। और गाइस बस आज की उन्होंने फिफ्थ फॉर्मेट ही थी। अगर आप लोग कोई भी अच्छी फॉर्मेट लगती है तो प्लीज़ उनको अपनी नोट्स में ज़रूर लिखिए और कमेंट में करके बताना आपको कौन सी फॉर्मेट अच्छी लगती है और कौन से क्वेश्चन आपको और चाहिए, क्या चीज़ आपको वीडियो देखना पसंद करते हो, ठीक है। अपना फीडबैक देके जरूर जाना। प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो ताकि डेली वीडियो आप लोगों को मिलते रहें। तो इस वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।